हेलो फ्रेंट स्वागे था आपका मेरी चैनल में आज की इस वीडियो में आप जानेंगे कि अगर आप फेस्बूक रहे हैं तो दोस्तों फेस्बूक पर अगर आप कोई स्टोरी या रियर्स अप्लोट करते हैं तो उसकी क्वाल्टी कम हो जाती है तो इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूँ कि कैसे आप कोई भी रियर्स या कोई भी फोटो या कोई भी वीडियो अगर आप अप्लोट कर रहे हो फेस्बूक इस्टोरी पर अपने तो उसकी क्वाल्टी आप कैसे हाई कर सकते हो इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूँ तो बिना कुछ देरे के चले वीडियो को श्टार करते हों जानते हैं How to upload high quality videos and photos on Facebook story इसके लिए आपको simple साइक काम करना होगा कुछ settings करनी होगी मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तों अगर आप मेरे चनल पर नए हैं तो मेरे चनल पांड़ी Hex को subscribe कर दें और वीडियो को like करें इसके लिए आपको दोस्तों प्ले स्टोर पर चले जाना है प्ले स्टोर पर जाने के बाद आपको Facebook सबसे पहले आपको यहाँ से update कर लेना है updated आपका होना चाहिए फेस्बुक फेस्बुक अपडेट कर लेने के बाद आपको Facebook open कर लेना है Facebook आप open करोगे तो ऐसा interface आपके सामने आ जाएगा और यहाँ पर अब आपको क्या करना है मैं आपको इश्टे बाई इश्टे बताने वाला हूँ आपको जिंपले अपने profile photo या three lines आपको यहाँ दिख रहा होगा उस पर आपको tap करना है और आपको नीचे जाना है तो mobile data या silver data जो भी आपको option मिल रहा है उस पर click कर देना है और इसे open कर लेना है open करने के बाद ऐसा interface आ जाएगा और यहाँ पर mobile data users के अंदर आपको बहुत से आपको options यहाँ मिलेंगे अब main setting आपकी यहीं पर होती है यहीं से आप अपने according video या photo की quality आप अपने according सेट कर सकते हैं automatically तो पहला setting आपको क्या करना है video quality के अंदर आप देख रहा हो यहाँ पर data saver लिखा हुआ है use up to 40% less data by reducing video quality यानि आपका data यहाँ पर save करने के लिए यह setting रहता है कि अगर आप इस पर टिक कर दो कि 40% आपका data less use होगा तो इसी लिए आपकी video की quality कम हो जाती है तो आपको इसे क्या करना है optimize पे optimize पे आपको क्लिक कर देना है address video to network condition आपके network के condition के according आपका video optimize हो जाएगा और high quality में upload होगा थोड़ा data ज्यादा लगेगा but quality बहुत ही बेतरीन रहने वाली है क्योंकि आप सबको पता है कि अगर कोई भी reels की कोई भी photos कोई भी videos की quality अगर अच्छी रहती है quality high रहती है तो वो video viral होने के chances थोड़ा ज़्यादा बर जाता है तो आपको यहाँ पर यह पहला setting कर देना optimize पर आपको क्लिक कर देना है और दूसरा काम आपको क्या करना auto play auto play में देखे on wi-fi only है आपको इसे क्या कर देना है on mobile data and wi-fi इस पर आपको यहाँ पर टिक कर देना है यह दो setting आपको यहाँ पर करनी है बाकी आप नीचे अगर चाहो तो यहाँ पर videos start with sound इसे भी आप यहाँ से on कर सकते हो sound in the eye आप इसे भी on कर सकते हो यहाँ से तो यह setting मैंने दो setting आपको main setting बताई आपको optimize आपको यहाँ कर देना है और यहां पर on mobile डिटा यहां इन वाइफाई कर देना है यह दो सेटिंग थी मैंने आपको बताई यहां पर उसके बाद आप जो भी आप अप अपलोट करोगे कोई भी आप अगर देख सकते हो कोई भी वीडियो ज्री अगर आप अपलोड करोगे तो हाई क्वालिटी में अपलोड होगा तो इस तरह बहुत ही आसानी से दोस्तों आप फेस्बुक पर यह सेटिंग करके आप अपने वीडियो के क्वालिटी को हाई कर सकते हैं उमीद है वीडियो बहत पसंद आया होगा ऐसे कंटेंट के लिए मेरे चनल पांडी हैक्स को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें थाइंक्यू सो मैं दोस्तों